अभिनेत्री astha singh से नाराज है पवन सिंह। नमस्कार, मैं किशन कुमार हूँ। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं। दोस्तों, आप अपने मोबाइल स्क्रीन पर जिन्हें देख रहे हैं ये फिल्म अभिनेत्री आस्था सिंह है। पवन सिंह के साथ कम ही समय में काम करके बहुत बड़ा नाम बना ली हैं। काम तो कईयों के साथ किया, लेकिन बड़ा नाम पवन सिंह के साथ बना। आस्था सिंह छोटे से रील से वायरल हुई थी। पवन सिंह ने इनको मौका दिया, इनके घर तक पहुंच गए थे पवन सिंह, और पवन सिंह ने इनको अपने साथ काम करने के लिए इनके परिवार को मना लिया। दोस्तों, आस्था सिंह एक ऐसे परिवार से आती हैं जो बहुत अच्छे और बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे लोग हैं, और एक अच्छे परिवार की लड़की इनको, आस्था सिंह को इनका परिवार अफसर बनाना चाहता था, लेकिन आस्था सिंह अब bhojpuri इंडस्ट्री में काम कर रही हैं। खैर, ईश्वर की जो मर्जी हो। अभी इन दिनों पवन सिंह इनसे नाराज चल रहे हैं। पूरी बात बताते हैं, वीडियो अंत तक देखिएगा। दोस्तों, एक इंटरव्यू चल रहा था जिसमें आस्था सिंह इंटरव्यू देते देते ये कह पड़ी कि शायद सर आजकल हमसे नाराज हैं, कुछ चीज़ें उन तक ऐसी पहुंचाई गई हैं, उनके कान में डाल दी गई हैं कि सर हमसे नाराज चल रहे हैं, मेरी बात नहीं हो पाती है, मुझे रिस्पॉन्ड नहीं करते हैं, मेरा फ़ोन नहीं उठाते हैं, टीम के लोग भी बात नहीं करवाते हैं। अब कारण क्या कुछ रहा होगा, लेकिन आपको ये बताते चले कि हाल ही में उनकी रिलीज़ हुई फिल्म sooryavansham काफ़ी ज़्यादा सुपरहिट रही। आस्था सिंह इस फिल्म में पहली बार बतौर अभिनेत्री काम कर रही थी। फिल्म काफ़ी अच्छी बनी, अभी भी चल रही है सिनेमाघरों में। लेकिन आस्था सिंह ने ये कहा कि इन दिनों सर के कान में मेरे खिलाफ कुछ चीज़ें डाल दी गई हैं। मैंने फिल्म देखने की बात जब टीम के लोगों से कही तो वहाँ से सुनने को मिला कि आप अभी फिल्म देखने मत जाइए, हम सभी लोग साथ में चलेंगे। लेकिन वहाँ से कोई फ़ोन नहीं आया। मैंने जब फ़ोन पर बात करने की कोशिश की सर से तो किसी ने मेरी बात नहीं करवाई। सर के नंबर पर भी मेरा फ़ोन रिसीव नहीं होता है। अब कारण जो कुछ भी रहा हो, लेकिन दोस्तों पवन सिंह के कान में कुछ कुछ चीज़ें ऐसी तो ज़रूर किसी न किसी के द्वारा डाली जाती हैं कि आजकल उसका रिजल्ट देखने को ये मिल सकता है कि लोगों की बातें सुनकर पवन सिंह ने अपने पत्नी से कोर्ट तक पहुंचने वाला काम कर दिया। लोगों की बातें सुनकर आज उनके दोस्त दीपक सिंह भी उनके साथ नहीं हैं, और लोगों की बातें सुन करके हो सकता है कि आस्था सिंह के लिए भी पवन सिंह के मन में कुछ ऐसी बातें आ गई हों जो उनको बुरी लग गई हों। आस्था सिंह ने इंटरव्यू के दौरान ये भी कहा कि अगर कुछ गलती हुई होगी तो मैं माफ़ी मांग लूँगी, लेकिन मुझे पता तो चले कि मेरी गलती क्या है। मैं हमेशा सर का सम्मान करती हूँ और आजीवन करती रहूँगी, दिल से करती हूँ। मुझे अब तक नहीं बताया गया कि मेरी गलती क्या है। ये बातें कहते कहते आस्था सिंह इंटरव्यू के दौरान रो पड़ी। उनकी आंखों में आंसू थे और सच्चे हृदय का इंसान अंततः रो ही देता है। क्या आप सब चाहते हैं कि आगे भी पवन सिंह और आस्था सिंह काम करें? तो कमेंट करके बताइएगा और वीडियो को शेयर करते जाइएगा। फिलहाल ये जो स्थिति है, आपको क्या कुछ लगता है कमेंट करके बताइएगा। फिलहाल हमें दीजिए इजाज़त, नमस्कार।